हेलो my dear student, कैसे हो आप लोग। I hope कि आप लोग स्टूडेंट अच्छे हैं और अपनी बोर्ड की तैयारी आप लोग अच्छे से कर रहे हैं। My dear student, आज के इस video में हम class 12 समाजशास्त्र के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 2024 बोर्ड एग्जाम में पेपर देने वाले हैं, तो हम उनके लिए लेकर आए हैं महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न सहित उत्तर। पूरी किताब के अति लघु उत्तरीय प्रश्न हम लेकर आए हैं जो आपके 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर Sociology के स्टूडेंट के लिए। याद रखिएगा, 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिनका भी स्टूडेंट का टारगेट है कि 2024 बोर्ड एग्जाम में हमें 100 में से 95 प्लस मार्क लाना है, तो आज की इस video को देख लो, आपका टारगेट अचीव कराकर हम रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके सारे प्रश्न का हम उत्तर भी देखते हैं। प्रश्न क्या दिया हुआ है आप देख सकते हैं। समाजशास्त्र का सबसे पहला प्रश्न है, धार्मिक तथा जातिगत समुदायों के धार्मिक तथा जातिगत समुदायों के सृजन का श्रेय किसे प्राप्त है। ये 3 नंबर का आपका एक प्रश्न है, याद रखिएगा स्टूडेंट। आपकी बोर्ड एग्जाम में एक प्रश्न 3 नंबर का पूछा जाता है और 10 प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसका आपको 30 नंबर मिल जाता है तुरंत। तो इस video में हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। यदि आप इन्हीं 30 प्रश्नों को तैयार कर लेंगे तो आपका 30 नंबर कोई भी नहीं काट सकता स्टूडेंट, याद रखिएगा। तो देखिए इसका उत्तर देख लेते हैं क्या है पहले प्रश्न का, कि धार्मिक तथा जातिगत समुदायों के सृजन का श्रेय औपनिवेशिक ताकतों को प्राप्त है। उपनिवेशवाद ने धर्म और जाति को केंद्रीयता प्रदान करने वाली संस्थाओं को प्रोत्साहित किया। क्या यहाँ पर प्रश्न पहला पूछा गया था कि जो धार्मिक तथा जातिगत समुदाय है इसमें जो सृजन का श्रेय प्राप्त है ये किसे प्राप्त है। तो यहाँ पर इसका है कि उपनिवेशवाद ने धर्म और जाति को क्या है केंद्रीयता प्रदान करने वाली संस्थाओं को प्रोत्साहित किया है, इसके लिए ये आपको याद रखना है। पहला प्रश्न है, देखिए बोर्ड एग्जाम में जो होता है प्रश्न ये आपके बुक से पूछा जाता है, बुक या विद्या क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। और यदि आप तैयारी कर रहे हैं अपने 2024 बोर्ड एग्जाम की, चाहे जिस भी बोर्ड के हैं आप, तो ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है और मैं उन्हीं प्रश्नों को लेकर आया हूँ जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा वी वी आई ये सारे क्वेश्चन हैं। उस तरह से देखा जाए तो बहुत सारे क्वेश्चन आपकी बुक में दिखते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है, जो आपकी बोर्ड एग्जाम में आते हैं, उन्हीं को हम आपको लेकर आए हैं, उन्हीं के लिए। दूसरा प्रश्न देखिए क्या है, माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत क्या है। देखिए प्रश्न क्या है आपका, 3 नंबर का प्रश्न है, तो थोड़े बड़े में भी देना होगा इसका आंसर और थोड़े छोटे में भी देना पड़ सकता है। जिस तरह से परिस्थिति बने प्रश्न की उसी तरीके से आपको आंसर प्रेजेंट करना है।
तो माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत क्या है, ये भी आपका वीवीआई क्वेश्चन है। देखिए हमने आप ही के लिए ये सारे क्वेश्चंस को तैयार करे हैं और 30 क्वेश्चन है तो लिखने में भी बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है स्टूडेंट। तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिएगा और सारे क्वेश्चंस को यदि आप लिखना चाहें तो लिख भी लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। देखिए माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत जनसंख्या में वृद्धि तथा खाद्यान्न आपूर्ति के मध्य संबंध की व्याख्या करता है। माल्थस ने सत्रह सौ अट्ठानवे में क्या है, माल्थस जी ने सत्रह सौ अट्ठानवे में जनसंख्या के सिद्धांत पर एक लेख जिसका नाम ब्रेकेट में देखिए an essay on the principle of population सत्रह सौ अट्ठानवे में क्या है, एक इन्होंने पुस्तक लिखी सत्रह सौ अट्ठानवे में, किसके बारे में, जनसंख्या वृद्धि के बारे में, कि an essay on the principle of population. ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी प्रश्न ये पूछा जा सकता है किस तरह से कि an essay on the principle population के लेखक कौन है, यानी पुस्तक के लेखक कौन है। तो समाजशास्त्र में पुस्तक का लेखक आपके दस प्रश्न में, बहुविकल्पीय में बात कर रहा हूँ, दस प्रश्न में दो प्रश्न आपको पुस्तक से रिलेटेड मिल जाएंगे। तो आप यदि आपने वो नहीं देखा हमारा video जिसमें हमने महत्वपूर्ण पुस्तक के लेखक और का नाम बताया है, तो यूट्यूब पर आप सर्च कीजिएगा, बाई लगाकर सारे हमारे चैनल का नाम लिख देंगे, वो video भी मिल जाएगी। फिलहाल देखिए क्वेश्चन में देखिए इसका आंसर देखिए कि an essay on the principle of population सत्रह सौ अट्ठानवे में अपने जनसंख्या संबंधी सिद्धांत का प्रतिपादन किया है इस पुस्तक में। इस सिद्धांत का कथन क्या है, देखिए जनसंख्या में जीवन निर्वाह संसाधनों की अपेक्षा तीव्र गति से बढ़ने की प्रवृत्ति होती है। ये इनका क्या है, माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत है। यदि आ गया आपका प्रश्न बोर्ड एग्जाम में तो इसी तरीके से आपको इसका आंसर देना है तीन नंबर के लिए स्टूडेंट। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। तीसरा प्रश्न देखिए, समाज को परिभाषित कीजिए। हम क्या पढ़ रहे हैं, हमारा जो सब्जेक्ट है क्या पढ़ सब्जेक्ट है, समाजशास्त्र, Sociology हम इंग्लिश में कहते हैं। तो समाजशास्त्र का अर्थ क्या है, समाजशास्त्र का अर्थ नहीं जानते तो मैं बता दूं, समाजशास्त्र का अर्थ वो है कि समाज सामाजिक संबंधों का वह जाल है, उस जाल को हम क्या कहते हैं, समाज कहते हैं। यानी समाज जो हमारी, जो हमारे गांव में समाज है, जो हमारे नगर में या जो भी हम कम्युनिटी में रहते हैं, तो उसमें क्या है, एक समाज है, उसमें रीति रिवाज है, उसमें समाज में लोगों की क्या है, लोगों की मनोवैज्ञानिक परिस्थिति, लोगों की क्या है सोच है, हम लोग लोगों को जानते हैं कि वो किस तरह से समाज में रहते हैं, हमारा समाज किस तरह से है। तो इसी के ऊपर ही सारा सब्जेक्ट बेस्ड है और इसी से रिलेटेड सारा प्रश्न आएगा, ये आपको याद रखना है। बोर्ड एग्जाम में भी ये आपको ऐसी तरीके से प्रश्न देखने को मिल जाएगा। तीसरा देखिए प्रश्न क्या है, समाज को परिभाषित कीजिए। समाज को परिभाषित कीजिए, ये प्रश्न पूछा गया है। तो मेकाइवर एवं पेज के अनुसार देखिए इनका समाज चलने क्या है, चलनों व प्रणालियों, सत्ता व पारस्परिक सहयोग, अनेक समूहों व भागों की तथा मानव व्यवहार की नियंत्रणों व स्वाधीनताओं की एक व्यवस्था है। मेकाइवर एवं पेज के अनुसार भी आप दे सकते हैं समाज का परिभाषा। इतने में भी आप दे देंगे तो तीन नंबर आपका कोई नहीं काट सकता, इतने में भी मेकाइवर एवं पेज के अनुसार। उसके बाद में देखिए रॉयल्ट के अनुसार, जो रायल्ट हैं इनके अनुसार भी समाज का परिभाषा हम देख लेते हैं। ये व्यक्तियों का एक समूह क्या है, एक व्यक्तियों का समूह नहीं अपितु विभिन्न समूहों के व्यक्तियों के बीच क्या है, संबंधों की व्यवस्था है। समाज को परिभाषित करने के लिए जो समाज है इसका जो परिभाषा है मेकाइवर एवं पेज के अनुसार इस तरह से इनका परिभाषा है और रॉयल्ट के अनुसार इस तरह से। दोनों में से भी आप दोनों कर सकते हैं, नहीं तो आप एक भी करेंगे तो आपको समाज से इनके अनुसार, क्योंकि जो वैज्ञानिक लोग हैं, जो समाज शास्त्री लोग हैं, उनके अनुसार ये परिभाषा दिया गया है। तीन नंबर का प्रश्न है, समझना भी जरूरी है स्टूडेंट, रटने से कुछ नहीं होगा। बोर्ड एग्जाम में आप रट कर जाएंगे तो भूल जाएंगे, और जब आप समझे रहेंगे कि हाँ इस चैप्टर से लिया गया प्रश्न है और ये प्रश्न हमने पढ़ा है, तो आपको क्या लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आप लिख कर आएंगे पूरा बोर्ड एग्जाम में। चार नंबर प्रश्न देखिए, उन्नीस सौ एक ईस्वी में कराई गई जनगणना को महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है? उन्नीस सौ एक में जो कराई गई जनगणना है, ये सारा प्रश्न आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, very short answer type question. सभी इंपॉर्टेंट है और यदि इतना ही तैयार कर लेंगे, यानी तीस प्रश्नों को हम इस video में बताएंगे और तीस प्रश्नों को यदि आप तैयार कर लेते हैं तो मेरी गारंटी है स्टूडेंट आपका तीस नंबर बोर्ड एग्जाम में कोई भी नहीं काट सकता, ये अब मैं गारंटी देता हूँ। तो इसका आंसर देखिए, उन्नीस सौ एक में हर्बर्ट रिजले के निर्देशन में कराई गई जनगणना विशेष रूप से महत्वपूर्ण थी, क्योंकि इस जनगणना के अंतर्गत जाति के सामाजिक अधिक्रम, जाति के सामाजिक अधिक्रम के बारे में जानकारी एकत्रित, जानकारी जो है एकत्रित करने का प्रयत्न किया गया, अर्थात किस क्षेत्र में किस जाति को अन्य जातियों को तुलना में सामाजिक दृष्टि से कितना ऊंचा या नीचा स्थान प्राप्त है। यानी कहने का जो तात्पर्य है यहाँ पर कि जो उन्नीस सौ एक में जो कराई गई जनगणना महत्वपूर्ण मानी जाती है, किसके नियंत्रण में कराई गई थी या निर्देशन में, हर्बर्ट रिजले में। ये आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न में भी आंसर ये क्या है पूछा जा सकता है प्रश्न, तो इसको याद रखिएगा। अब यहाँ पर जो बात हो रही है उन्नीस सौ एक में जो जनगणना कराई गई थी, यहाँ पर जो जातियों की कितना जो ज-, कौन सा नीच जात है या कौन सा क्या है ऊंच जात के लोग हैं, तो यहाँ पर ऊंचा या नीचा स्थान प्राप्त है उस जात की तुलना में। तो यहाँ पर ये चौथा प्रश्न का भी हमने आंसर दे दिया, देख सकते हैं। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, संस्कृतिकरण से आप क्या समझते हैं? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, और याद रखिएगा संस्कृतिकरण की अवधारणा के बारे में भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर देखिए, संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया का नाम है जिसके द्वारा, ब्रैकेट में देखिए, आमतौर पर मध्य या निम्न ब्रैकेट बंद जाति के, कि देखिए जाति के सदस्य किसी अन्य, सॉरी, जाति के सदस्य किसी उच्च जाति की धार्मिक क्रियाओं, घरेलू या सामाजिक परिपटियों, परिपाटियों को अपनाकर अपनी सामाजिक परिस्थिति, अपनी जो सामाजिक परिस्थिति को ऊंचा करने का प्रयास करते हैं। इस प्रक्रिया के अंतर्गत समानुकरण के लिए अक्सर ब्राह्मण या क्षत्रिय जातियों की रीति रिवाजों या परिपाटियों को अपनाया जाता है। एम एन श्रीनिवास संस्कृतिकरण की अवधारणा दी है, यानी जो ये पूरा जो वेस्ट है संस्कृतिकरण किसे कहते हैं, जो इसके जो लेखक हैं एम एन श्रीनिवास संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी। ये आपका बहुविकल्पीय प्रश्न में भी पूछा जा सकता है कि संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी थी। चार विकल्प दे दिया जाएगा, इनमें से आपका एम एन श्रीनिवास जी हो जाएंगे इसके राइट आंसर, ये याद रखिएगा। इतने प्रश्नों में क्या है आप देख सकते हैं, संस्कृतिकरण से आप क्या समझते हैं, किस तरह से इसका प्रश्न का आंसर दिया हुआ है। तीन नंबर का प्रश्न है, थोड़ा बड़े में भी लिखना पड़ सकता है। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि जिस तरह से आपका प्रश्न का परिस्थिति बने उस तरह से उसका आंसर दीजिए, लेकिन ज़्यादा लंबा मत दीजिएगा। तीन नंबर का प्रश्न है उसी के हिसाब से दीजिएगा। जिसके बाद में देखिए छः नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, कार्ल मार्क्स आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक थे, समझाइए। जो कार्ल मार्क्स जी हैं क्या आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक थे, इसको आपको समझाना है। तो इसका आंसर देखिए क्या है, आधुनिक समाजशास्त्र के संस्थापकों में से एक कार्ल मार्क्स आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक भी थे। मार्क्स ने पूंजीवाद को पण्य उत्पादन या बाजार के लिए उत्पादन करने की व्यवस्था की, जो उत्पादन करने की व्यवस्था के रूप में समझा। मार्क्स के अनुसार सभी आर्थिक व्यवस्थाएं क्या है, जो आर्थिक व्यवस्थाएं हैं सामाजिक व्यवस्थाएं भी हैं। हर उत्पादन विधि विशेष उत्पादन संबंधी से बनती है और अंततः वो एक विशिष्ट वर्ग संरचना का निर्माण करती हैं। यानी जो कार्ल मार्क्स हैं इनके आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक किस तरह से थे, यहाँ पर इसका आंसर पूर्ण रूप से दिया गया है कि जो आधुनिक समाजशास्त्र के संस्थापकों में कार्ल मार्क्स आधुनिक पूंजीवाद के आलोचक भी थे। मार्क्स ने पूंजीवाद का पण्य उत्पादन बाजार के उत्पादन करने के व्यवस्था के रूप में भी समझा और मार्क्स के अनुसार जो कार्ल मार्क्स हैं इनके अनुसार जो पूंजीवाद है किस तरह से इसका परिभाषा भी यहाँ तक दिया गया है। आप देख सकते हैं छः नंबर प्रश्न का भी आंसर इसी तरीके से आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। हमारा एक video भी जल्द आने वाला है जिसमें हम बताएंगे कि समाजशास्त्र की कॉपी बोर्ड एग्जाम में आप किस तरह से लिखें ताकि आपको सौ में से 100 नंबर नहीं तो 95 प्लस मार्क्स तो कोई नहीं काट सकते आप बोर्ड एग्जाम में। तो वो वीडियो भी आप कमेंट कीजिएगा, हम वो वीडियो भी जल्द ही लेकर आएंगे। और यदि आप Geography के भी स्टूडेंट हैं तो हमने उसका भी जो है थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट, 35 उसका हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर का वीडियो बनाया है, वो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। क्योंकि हमारा यही टारगेट है स्टूडेंट के हर बच्चे को जो हमारे चैनल पर पढ़ता है, हर बच्चे को हम अच्छे से अच्छे अंक दिला पाएँ बोर्ड एग्जाम में। तो उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। मैं जितने भी video लेकर आऊँ उसको देखिए, उसको समझिए, उसको नोट कीजिए और उसको अपने अंदर इम्प्लीमेंट भी कीजिए। सातवां प्रश्न देखिए क्या है, उपनिवेशवाद से आप क्या समझते हैं, इसका परिभाषा देखिए। उपनिवेशवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसके द्वारा एक देश दूसरे देश को जीतने और क्या है, जीतने और उसे अपना उपनिवेश बनाने, ब्रैकेट में क्या है, जबरन वहाँ बसने पर शासन करने, यानी ब्रैकेट में इसका शॉर्ट में एक प्रकार से उच्चारण दिया हुआ है, जबरन वहाँ बसने और उस पर शासन करने का प्रयत्न करता है अथवा दूर से ही उस पर शासन करता है। यानी उपनिवेशवाद जो होता है, कहने का तात्पर्य है कि कोई देश है, जैसे मैं मान लेता हूँ कि रूस है, रूस और अमेरिका दो बड़ा ही महाशक्तिशाली हैं और दोनों बड़े ही महाशक्तिशाली हैं, तो किसी एक जैसे छोटे देश पर, मैं छोटे देश पर जैसे यूक्रेन की बात कर रहा हूँ, तो यूक्रेन की जो मदद कर रहा है, कौन मदद कर रहा है, यूक्रेन की सबसे ज़्यादा मदद कर रहा है अमेरिका। रूस उसी पर आक्रमण कर रहा है यूक्रेन पर, लेकिन अमेरिका जो है यूक्रेन पर मदद कर रहा है। तो इसी को क्या कहते हैं, उपनिवेशवाद। इसमें क्या है, प्रयत्न करता है अथवा दूर से ही उस पर शासन करता रहता है। तो अब जैसे धीरे धीरे सारी चीज़ें होती रहती हैं, तो जब वो यूक्रेन का एक विश्वास जीत जाएगा, यूक्रेन का क्या है विश्वास जीत जाएगा अमेरिका, तो उस पर क्या है अपना शासन भी करने लगेगा। धीरे धीरे अपना वो क्या है ज-, जमा लेगा और अपना एक विचारधारा भी वहाँ पर स्थापित कर लेगा। तो उसी को उपनिवेशवाद कहते हैं। एक प्रकार से एग्जाम्पल हमने दिया, समझ सकते हैं आप। आठवां प्रश्न देखिए क्या है, सामाजिक विषमता से क्या अभिप्राय है, इसका आंसर देखिए। ये सारा जो स्टूडेंट क्वेश्चन हमने बताया स्टूडेंट, एक भी प्रश्नों को आप छोड़ना नहीं है, इसीलिए हमने प्रश्न सहित उत्तर लेकर आया हूँ। काफ़ी स्टूडेंट कमेंट करते रहते थे कि सर आप video बनाइए प्रश्न सहित उत्तर पर भी, तो आज का video उन्हीं के लिए डेडिकेटेड है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है और इसको काफ़ी रिसर्च से लेकर आया हूँ मैं, और इसको क्या है लिखने में बहुत, बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। तो प्लीज़ आप video को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आर्ट्स के रिलेटेड सभी सब्जेक्ट की तैयारी पूर्ण रूप से इस चैनल पर करा रहे हैं। तो video को शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जो भी आपके साथ में पढ़ रहे हों। देखिए सामाजिक विषमता से क्या अभिप्राय है, यहाँ पर इसका परिभाषा या अभिप्राय क्या है, इसके बारे में इसका आंसर देना है। तो देखिए सामाजिक संसाधनों सामाजिक संसाधनों तक असमान पहुंच की पद्धति ही साधारणतः सामाजिक विषमता कहलाती है। कुछ सामाजिक विषमताएं व्यक्तियों के बीच स्वाभाविक भिन्नता को प्रतिबिंबित करती हैं, जैसे उनकी योग्यता एवं प्रयास में विभिन्नता। कोई व्यक्ति असाधारण बुद्धिमान या क्या है प्रतिभावान हो सकता है। यानी सामाजिक विषमता से क्या अभिप्राय है, पूर्ण रूप से इसका आंसर दिया हुआ यहाँ पर आप देख सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा जानकारी के लिए आप रोक कर भी सारी चीज़ें समझ सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, नाइन्थ नंबर प्रश्न देखिए, संदर्भ समूह। संदर्भ समूह से क्या क्या समझते हैं इसके बारे में बताइए। जो संदर्भ समूह है इससे आप क्या समझते हैं, तो इसका आंसर देखिए, ये वो समूह है जिसके साथ व्यक्ति उसकी आस्था, अभिवृत्ति व मूल्यों के रूप में एक रूप होना चाहता है, यद्यपि वो इस समूह का वास्तविक सदस्य नहीं होता है। इस प्रकार कई व्यक्ति स्वयं को एक गांधीवादी, एक क्या है, स्वयं को एक गांधीवादी, एक मार्क्सवादी आदि मानते हैं, किंतु वो इन समूहों का सदस्य भी नहीं हो सकते। यानी कहने का जो तात्पर्य क्या है, यहाँ पर प्रश्न जो पूछा गया है कि संदर्भ समूह से आप क्या समझते हैं, तो यहाँ पर जो क्या क्या कि ये वह समूह जिसके साथ व्यक्ति उसकी आस्था, अभिवृत्ति व मूल्यों के रूप में एक रूप होना चाहता है। ये संदर्भ समूह का एक प्रकार से एग्जाम्पल है, जिसमें क्या होते हैं व्यक्ति जो होते हैं, क्या है, व्यक्ति स्वयं को एक गांधीवादी और एक क्या है मार्क्सवादी आदि मानता है, किंतु वो इन समूहों का सदस्य नहीं भी हो सकता है। तो ये बात हो है, इसमें नाइन्थ नंबर प्रश्न में हमने बताया हुआ है, आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। और स्टूडेंट याद रखिएगा, हमने एक टॉपिक वाला भी वीडियो बनाया था जिसमें हमने टॉपिक बताए थे, इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके 2024 के बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी तैयार कर लीजिए, क्योंकि उसमें भी सारी अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, लघु है और विस्तृत उत्तरीय, यानी तीनों प्रश्नों का उसमें कॉम्बिनेशन दिया हुआ है हमने टॉपिक की वीडियो में। तो उसको भी यदि आप तैयार कर लेंगे तो आपका क्या है, ये सारी चीज़ें, तीनों चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी जो आपका बचता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसको भी हम आपको तैयार कराते रहेंगे। ऐसे ही वीडियो को देखते रहिएगा, क्योंकि हमारा इस बार का टारगेट है 95 प्लस हर बच्चे को दिलाना, तो उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। दस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, सूचना का अधिकार, ब्रैकेट में आप देख सकते हैं क्या है, आरटीआई अधिनियम कब पारित हुआ और इसका क्या तात्पर्य है। तो इसका देखिए आंसर देखिए, सूचना का अधिकार ब्रैकेट में आरटीआई 15 जून 2005 को पारित हुआ तथा 13 अक्टूबर 2005 से लागू हुआ। यह कानून भारतीयों को सरकारी अधिलेखों, जो सरकारी अधिलेख है, तक पहुंचने का अधिकार देता है। सूचना का अधिकार नियम, ये आपका बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा, तो इसी प्रकार से आपको आंसर देना है दस नंबर प्रश्न का। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, राज्य अक्सर सांस्कृतिक, जो राज्य है, राज्य अक्सर सांस्कृतिक विविधता के बारे में शंकालु क्यों होते हैं? जो शंकालु हैं राज्य, ये सांस्कृतिक जो विविधता है इसके बारे में शंकालु क्यों होते हैं, तो इसके बारे में आपको बताना है। यहाँ पर देखिए, राज्यों की अक्सर सांस्कृतिक विविधता के बारे में शंकालु होने के निम्नलिखित कारण है। कुछ निम्नलिखित जो कारण है ये हमने बताया हुआ है। देखिए सबसे पहला जो कारण है, राज्यों ने अपने राष्ट्र निर्माण की रणनीतियों के माध्यम या रणनीतियों के माध्यम से अपनी राजनीतिक वैधता को स्थापित करने तथा उसे और अधिक बढ़ाने का प्रयास किया गया है। बोर्ड एग्जाम में भी आपको सेम इसी तरीके से लिखना है, फ़र्क इतना है आपको प्रश्न वहीं पर नहीं लिखना है, वहाँ पर आप प्रश्नोत्तर डाल दीजिए। जैसे प्रश्नोत्तर नंबर ग्यारह है तो वहाँ पर प्रश्नोत्तर नंबर ग्यारह आप डाल देंगे। उसके बाद में इसी तरीके से पॉइंट वाइज, क्या है, पॉइंट वाइज आप ऐसे लिखते चले जाएंगे। और क्या है, ब्लैक और ब्लू के अलावा कोई भी पेन यूज मत कीजिएगा, मैं हर video में यही बताता हूँ। पॉइंट वाइज जैसा कि हमने लिखा यहाँ पर देख सकते हैं एक नंबर डालकर, तो यहाँ पर हमने इसका लिख दिया है। उसके बाद में देखिए दूसरा क्या कारण है, दूसरा कारण है इस तरह के अंतरों में समायोजित करना राजनीतिक दृष्टि से क्या है, चुनौतीपूर्ण होता है। जो इस तरह का अंतर है इसमें समायोजित करना जो राजनीतिक दृष्टि है इसमें चुनौतीपूर्ण होता है। और तीसरा क्या है देखिए, तीसरा में है राज्यों ने आत्म सातरण, क्या है, आत्म सातरण, सातकरण और एकीकरण की नीतियों के द्वारा अपने नागरिकों की देशभक्ति प्राप्त करने का प्रयास किया है। तो ये हमारा जो ग्यारह नंबर प्रश्न है कि जो राज्य अक्सर सांस्कृतिक विविधता के बारे में शंकालु क्यों होते हैं, इसके हमने तीन कारण बता दिए हैं। इसी तरीके से आपको तीन कारण बताना है और तीन नंबर आपको दे दिया जाएगा। देखिए क्या होता है, काफ़ी स्टूडेंट सोचते हैं कि बुक से तो प्रश्न लेते हैं, सारा प्रश्न बुक से ही लिया गया है, तो ये सोचते हैं कि जो बुक में दिया हो सारा कॉपी पेस्ट कर देते हैं। ऐसा नहीं है। वहाँ पर क्या होता है, लंबे में दिया होता है, यानी तो वहाँ पर जो लंबे में पूरा दिया दिया होता है तो उतना तो हमें लिखना नहीं है, क्योंकि जो आपका वहाँ पर निर्देश दिया जाता है, जब आप पेपर देने जाते हैं तो वहाँ पर निर्देश दिया जाता है कि इतने प्रश्न का आंसर आपको इतने पर देना है, इतने शब्दों में देना है, तो उसको आप रीड कीजिए, उसी के हिसाब से आप उसका आंसर दीजिए, क्योंकि सारे प्रश्नों को करना है हमें बोर्ड एग्जाम में, सभी को लेकर साथ में चलना है। बारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, छोटी शोध परियोजनाएं हैं तो कुछ समाज शास्त्रीय मुद्दों का उल्लेख कीजिए। जो कुछ समाज शास्त्रीय हैं इसके जो उल्लेख हैं छोटी शोध परियोजनाएं के बारे में, इसके बारे में हमें बताना है। तो देखिए छोटी शोध परियोजनाएं मुद्दे निम्न प्रकार हैं। जैसे पहला है क्या है, एक वस्तु की जीवनी। दूसरा है घर परिवार में काम आने वाले उपकरण एवं घरेलू कार्य। तीसरा क्या है, सार्वजनिक परिवहन। चौथा है हमारा विभिन्न आयु वर्गों की बदलती हुई आकांक्षाएं तथा पांचवा क्या है, सार्वजनिक स्थान का उपयोग। तो ये बारह नंबर जो प्रश्न है कि जो छोटी शोध परियोजनाएं हैं हेतु तो कुछ जो समाजशास्त्रीय हैं मुद्दों का उल्लेख कुछ इस तरह से किया गया है।
सब्जेक्ट ही आपका समाजशास्त्र है, तो इसी प्रकार से आपको आंसर देना पड़ेगा। नोट कर लीजिएगा स्टूडेंट, क्योंकि ये सारा प्रश्न इंपॉर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन है। यदि आप इन्हीं तीस प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं तो इनमें से ये आपका सारा प्रश्न आएगा बोर्ड एग्जाम में। तेरह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, प्रक्षेपण पद्धति पर प्रकाश डालिए। अब वो वाला प्रकाश मत डाल दीजिएगा, काफ़ी स्टूडेंट जो फनी होते हैं वो वही वाला करते हैं भैया, जो बोर्ड एग्जाम में ये वाला प्रकाश डाल देते हैं, प्रश्न लिख देंगे फिर प्रकाश डाल देंगे, तो ऐसा बिल्कुल आपको बोर्ड एग्जाम में नहीं करना है। देखिए तेरह नंबर जो प्रश्न है कि जो प्रक्षेपण पद्धति है, प्रक्षेपण पद्धति क्या होता है, इस पर प्रकाश आपको डालना है। तो देखिए प्रक्षेपण पद्धति के अंतर्गत व्यक्ति को चित्रों का समूह दिखाया जाता है। जो व्यक्ति होता है, कोई एक पर्टिकुलर व्यक्ति है, उसको क्या है, चित्रों का समूह दिखाया जाता है। इन चित्रों को क्रमशः दिखाने के बाद उत्तरदाता से इन चित्रों को देखकर कहानी कहने के लिए कहा जाता है। इन विभिन्न चित्रों में कुछ व्यक्ति व्यक्तियों का है, जो कुछ व्यक्ति हैं, इन चित्र इन विभिन्न चित्रों में कुछ व्यक्ति वस्तुओं का प्रत्यक्ष तथा कुछ अप्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व, जो प्रतिनिधित्व है ये करते हैं प्रक्षेपण पद्धति में। ये आपको याद रखना है। देखिए तेरह नंबर जो प्रश्न है, ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को रोक कर भी इस क्वेश्चन को लिख रहे हैं तो लिख लीजिए, नहीं तो आप इसको क्या है समझ लीजिए, टिक लगा लीजिए अपने बुक में, फिर याद कर लीजिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। एक भी प्रश्न को मेरी एक सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि एक भी प्रश्नों को आप बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, क्योंकि क्या होता है, उस व्यक्ति से पूछिए, उस स्टूडेंट से पूछिए, उस बालक से पूछिए जो एक नंबर से टॉपर बनने से रह जाता है, एक नंबर से फर्स्ट डिवीज़न पाने से रह जाता है और एक नंबर से वो फेल हो जाता है। तो एक नंबर का क्या है, आपकी बोर्ड एग्जाम में कीमत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक नंबर काफ़ी अमूल्य है आपके लिए, ये आपको याद रखना है। तेरह नंबर भी प्रश्न होगा। उसके बाद में देखिए चौदह नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, ब्रितानी उपनिवेशवाद किस व्यवस्था पर आधारित था। जो ब्रितानी अर्थ उपनिवेशवाद है ये किस व्यवस्था पर आधारित था, तो इसका आंसर देखिए, इसने प्रत्यक्ष रूप से आर्थिक व्यवसाय में बड़े पैमाने पर हस्तक्षेप किए, जिनसे ब्रितानी पूंजीवाद का विस्तार हुआ, उसे क्या है, उसे मजबूती मिली। उदाहरण के रूप में देखिए, जो ब्रितानी उपनिवेशवाद है कि भूमि संबंधी नियमों में परिवर्तन, जो भूमि संबंधी नियम है इसमें परिवर्तन, ब्रितानी उपनिवेशवाद न केवल भूमि स्वामित्व के नियमों को ही नहीं, क्या है, स्वामित्व के नियमों में ही नहीं बल्कि क्या है, नहीं बदला, अपितु ये भी निर्धारित किया कि फसल का उगाना है और किसको नहीं उगाना, यानी कौन सा फसल हमें उगाना चाहिए या कौन सा फसल जो है हमें नहीं उगाना चाहिए। इसमें ब्रितानी उपनिवेशवाद में हमें पता चला। इसका एक प्रकार से उदाहरण भी आप देख सकते हैं, उदाहरण के रूप में सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। उसके बाद में देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए सारा क्वेश्चन हम इस video में लेकर आए हैं, क्योंकि पूरे बुक का निचोड़ है आपके इसी video में, जो कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न जितना भी है इसी में है। देखिए पंद्रह नंबर प्रश्न में क्या है, नगरीय समाज की तीन विशेषताएं लिखी हैं।
जो नगरीय समाज है इसमें पहला विशेषताएं हैं, नगरीय समाज में व्यक्तियों के सामाजिक संबंध कृत्रिम एवं औपचारिक होते हैं। जो व्यक्तियों का सामाजिक संबंध है ये कृत्रिम एवं क्या है, औपचारिक होते हैं। उसके बाद में तीसरा है, नगरीय समाज में बेमिलता, जो नगरीय समाज है इसमें बेमिलता देखने की, देखने को मिलता है। यहाँ विभिन्न प्रजातियाँ, क्षेत्रों, धर्मों एवं व्यवसायों के लोग रहते हैं। यानी यहाँ पर आप पहले प्रश्न को समझिए, इसका आंसर आप अपने शब्दों में भी दे सकते हैं, कोई वो नहीं है कि आप किताबी भाषा से ही दीजिए। नगरीय समाज में तीन विशेषताएं बताइए। जो नगरीय समाज है, जैसे कि हमारा ग्रामीण समाज है, फिर वहाँ का जो शहर में लोग रहते हैं वहाँ का नगरीय समाज रहता है, जैसा कि हमने आपको शुरुआत में ही बताया था। तो वहाँ पर विभिन्न प्रजातियाँ रहती हैं, विभिन्न प्रजाति के लोग रहते हैं, कई धर्मों के लोग रहते हैं एवं व्यवसाय के, यानी कई का अलग-अलग काम रहता है, कई धर्म का अलग काम है, कई प्रजाति का अलग काम है और उनका अलग-अलग व्यवसाय भी होता है। ये नहीं कि उनका एक ही चीज़ है कि उनका एक कारखाना है कपड़ों का, अब उनका भी सारे लोगों का जो वहाँ के नगर है सारे लोगों का उनका वही होगा, ये नहीं है, उनका अलग-अलग कार्य है। तो यहाँ पर ये दूसरे नंबर में हो गया। तीसरे में है नगरीय समाज में क्या है, श्रम विभाजन बहुतायत, क्या है, बहुतायत में जाता है। क्या है, समा-, नगरीय समाज में जो श्रम विभाजन है ये बहुतायत में किया जाता है। उसके बाद में देखिए सोलह नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, राष्ट्रीय पहचान की प्रतीक राष्ट्रवाद की प्रेरणा है, व्याख्या कीजिए। जो राष्ट्रीय पहचान है, राष्ट्रीय पहचान के जो प्रतीक राष्ट्रवाद की प्रेरणा क्या है, हमें व्याख्या करना है। इसका व्याख्या किस प्रकार से करना है, देखिए भाषा संस-, भाषा संस्कृति और प्रजातीयता तीन प्रमुख कारण है हम राष्ट्रीय पहचान के मानते हैं। क्या ये तीन प्रमुख कारण हैं जो राष्ट्रीय पहचान के मानते हैं, यही राष्ट्रवाद की प्रेरणा है। हिटलर जर्मन भाषा, देखिए हिटलर जर्मन भाषा संस्कृति और प्रजातीयता पर क्या है, प्रजातीयता पर गर्व करता था। उसने इसे भी राष्ट्रवाद प्रतीक बनाकर राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया। यानी एक प्रकार से जो जर्मन का क्या है, हिटलर था भैया, जो कि पूरे दुनिया पर राज करना चाहता था, तो उसी का एक प्रकार से एग्जाम्पल लिया गया है राष्ट्रीय पहचान के प्रतीक राष्ट्रवाद की प्रेरणा के ऊपर। व्याख्या पूरा किया गया है, आप देख सकते हैं इसका व्याख्या किस तरह से है। यहाँ पर देखिए राष्ट्रवाद में हिटलर जर्मन भाषा संस्कृत और प्रजातीयता, प्रजातीयता पर गर्व करता था, उसने इसे ही राष्ट्रवाद प्रतीक बनाकर राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया था। ये सोलह नंबर प्रश्न का सही उत्तर है। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, उपनिवेशवाद के दौरान अंग्रेजी शिक्षा का जो भारतीयों पर क्या प्रभाव पड़ा। यानी जो उपनिवेशवाद है इसके दौरान, क्योंकि समाजशास्त्र है तो समाज के बारे में सारी चीज़ें इस पर रहेंगी, तो जो क्या है इसके दौरान उपनिवेशवाद की अंग्रेजी जो शिक्षा है इस पर जो भारत है यानी हमारे भारतीयों पर, हमारे भारत के लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो इसका आंसर देखिए क्या है, इसका उत्तर उपनिवेशवाद के दौरान अंग्रेजी शिक्षा का एक नए मध्य वर्ग, एक नए मध्य वर्ग का जन्म हुआ। अंग्रेजी भाषा में कुशल नए मध्यवर्गीय भारतीय ने पश्चिम के अनेक दार्शनिकों ने विचारों को पढ़ा, जाना तथा उनके उदार प्रजातंत्र की अवधारणा से अवगत हुए। यानी यहाँ पर जो बात हो रही है कि जो उपनिवेशवाद के दौरान अंग्रेजी शिक्षा का एक नए मध्य वर्ग का जन्म हुआ, इसमें क्या है, अंग्रेजी भाषा में कुशल नए मध्यवर्गीय, जो मध्यवर्गीय के लोग हैं, भारतीय लोग हैं हमारे, उसमें अनेक दार्शनिकों के विचारों को क्या है, पढ़ा, जाना तथा उनके उदार, जो उनका उदार प्रजातंत्र की अवधारणा से ही अवगत हुए। तो ये सत्रह नंबर वही प्रश्न का आंसर हमने दे दिया। अट्ठारह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, कानून और न्याय में क्या अंतर है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, वीवीआई क्वेश्चन भी कह सकते हैं। वैसे देखा जाए तो सारा वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि पूरे बुक से ही थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए। हर एक चैप्टर से एक ना एक प्रश्न लिया ही लिया गया है, ताकि कोई भी डाउट रह ना जाए। और यदि आप लोग सोच रहे हैं कि कोई बाहरी प्रश्न हमने इस video में लेकर आया हूं, तो आप सारे प्रश्नों का आंसर या सारे प्रश्न आप अपनी बुक में भी ढूंढ सकते हैं। और आप यदि विश्वास करते हैं तो इन सारे प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। हमारा यही आपसे रिक्वेस्ट है कि इन सारे प्रश्नों को आप देखिए, इम्प्लीमेंट कीजिए, उसको लिखिए और याद कर लीजिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम 2024 की बोर्ड एग्जाम 2024 से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है। अट्ठारह नंबर प्रश्न में कानून और न्याय में क्या अंतर है ये हमें बताना है। तो इसका आंसर देखिए क्या है, कानून का सार इसकी शक्ति है। कानून का सार इसकी शक्ति है। कानून इसलिए कानून है क्योंकि इससे बल प्रयोग अथवा अनुपालन के संचरण के माध्यमों का प्रयोग होता है। इसके पीछे राज्य की शक्ति निहित होती है। न्याय का सार निष्पक्षता है। जो न्याय है इसका सार जो है निष्पक्षता है। कोई विवाद होने पर संविधान द्वारा अधिकार प्राप्त न्यायालयों के संस्तरण, न्यायालयों के संस्तरण द्वारा कानून की व्याख्या होती है। उच्चतम न्यायालय सर्वोच्च है और वही संविधान का सबसे अंतिम व्याख्याकर्ता भी है। यानी यहाँ पर क्या बात हो रही है कानून और न्याय के बीच में, मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगा कि कानून का सार इसकी शक्ति है। क्या है इसका शक्ति है? कानून इसलिए कानून है कि क्योंकि इसमें बल का प्रयोग, इसमें बल प्रयोग अथवा अनुपालन के संचरण के माध्यमों का प्रयोग होता है। जो अनुपालन एवं संचरण है इसके माध्यमों का प्रयोग होता है। इसके पीछे राज्य, जो हमारा राज्य, जैसे हमारा उत्तर प्रदेश राज्य है, इसकी शक्ति निहित होती है। और जिस जिस भी राज्य का है पर्टिकुलर, उस राज्य के पुलिस और उस राज्य के आर्मी का एक पर्टिकुलर वो होता है, अनुशासन होता है, एक प्रकार से कानून होता है। इसके पीछे राज्य की शक्ति निहित होती है। न्याय, और न्याय का जो सार है निष्पक्षता होता है। न्याय जब किया दिलाने के लिए न्याय किया जाता है, और न्याय किसके द्वारा होता है? कानून के द्वारा।
और कानून की व्याख्या होती है उच्चतम न्यायालय, यानी जो न्यायालय है उच्चतम, उसी में जज के सामने सारे न्याय किया जाता है कि इनके साथ ये दुर्व्यवहार हुआ है और हमें न्याय चाहिए। तो इसके लिए कानून और न्याय में ये अंतर है। इसी प्रकार से आपको अंतर को बोर्ड एग्जाम में लिखना है और तीन नंबर भैया प्राप्त करना है। उसके बाद में देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है। देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न, वन पंचायत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। आंसर देखिए, उत्तराखंड में अधिकांश कार्य महिलाएं करती हैं क्योंकि पुरुष प्रायः रक्षा सेवाओं, क्या है, रक्षा सेवाओं के लिए बाहर नियुक्त होते हैं। खाना बनाने के लिए अधिकांश ग्रामीण क्या नियुक्त होते हैं, खाना बनाने के लिए जो अधिकांश ग्रामीण लड़कियों का प्रयोग करते हैं। हालांकि वनों का कटाव पर्वतीय क्षेत्रों की एक बड़ी समस्या है। कभी-कभी पशुओं का चारा और लकड़ी एकत्रित करने के लिए औरतों को मीलों पैदल चलना पड़ता है। यानी जो वन पंचायत है इस पर जो संक्षिप्त टिप्पणी किस तरह से दिया गया है कि जो उत्तराखंड के अधिकांश कार्य की जो महिलाएं हैं, उनके जो पति होते हैं, उनके जो पुरुष होते हैं, वो क्या है, रक्षा यानी सेना में जवान के तौर पर तैनात है बाहर, तो सेवाओं के लिए बाहर नियुक्त होते हैं अथवा खाना बनाने के लिए अधिकांश जो ग्रामीण वहाँ की लड़कियों का प्रयोग किया जाता है। हालांकि वनों का कटाव क्या है, जो पर्वतीय, क्योंकि उत्तराखंड जो आप उत्तराखंड है, उत्तराखंड में क्या है, पर्वतीय क्षेत्र है। पर्वतीय क्षेत्र में जो वहाँ की जो पेड़ पौधे हैं या पेड़ हैं, वहाँ के पेड़ की बड़ी समस्या है। वन कटाव की पर्वतीय क्षेत्रों में एक बड़ी समस्या है। कभी-कभी जो पशुओं का चारा या खाना बनाने के लिए जो लकड़ियाँ उपयोग होती हैं, उनके लिए जो औरतें हैं उनको मीलों दूर जाना पड़ता है और उसकी व्यवस्था करनी पड़ती है। तो ये वन पंचायत पर एक संक्षिप्त टिप्पणी है, इस प्रकार से इसका आंसर आप दीजिएगा। बीस नंबर प्रश्न देखिए, हलपति किसे कहते हैं? ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। छोटा ही दिखने में प्रश्न है, लेकिन इसका आंसर आपको थोड़े बड़े में लिखना पड़ेगा, क्योंकि कहा गया छोटा पैकेट बड़ा धमाका। बीस नंबर प्रश्न है, हलपति किसे कहते हैं? यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया है। और स्टूडेंट यदि आप यहाँ तक वीडियो आप देख रहे हैं स्टूडेंट, तो यदि आप हमारे ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम चैनल तो आप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और यदि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं पर्सनली, या कुछ भी पूछना चाहते हैं, या कुछ भी आपको चाहिए, या कुछ भी आप बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड पूछना चाहते हैं, तो फॉलो कर लीजिएगा आप हमें इंस्टाग्राम पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नहीं तो आप सर्च करेंगे इंस्टाग्राम पर Shivam Study Knowledge, आपको हमारा यूट्यूब चैनल का पेज दिख जाएगा, जाइए फॉलो कीजिए और जो भी आप हमसे पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। देखिए हलपति किसे कहते हैं, तो इसका आंसर देखिए, उत्तरी भारत के कई भागों में आज भी बेगार, क्या है, उत्तरी जो भारत है इसमें कई भागों में आज बेगार और मुक्त मजदूरी जैसी पद्धति प्रचलित है। गांव के जमींदार या क्या है, जो गांव के जमींदार या भूस्वामी के यहाँ निम्न जाति समूह के सदस्यों, जो समूह के सदस्य वर्ष में कुछ दिनों तक मजदूरी करते हैं। इसी तरह संसाधनों की कमी और भूस्वामियों की आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सहायता लेने के लिए बहुत से गरीब कामगार पीढ़ियों से उनके यहाँ क्या है, बंधुआ मजदूर की तरह काम कर रहे हैं। यानी हलपत किसे कहते हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है। हलपत किसे कहते हैं, तो हलपति क्या होता है, एक बंधुआ मजदूर की तरह ही सारी चीज़ें वो करते हैं। इसमें क्या बताया गया कि भूस्वामियों की आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सहायता लेने के लिए बहुत से, जो राजनीतिक सहायता लेने के लिए बहुत से गरीब कामगार पीढ़ियां उनके यहाँ पर बंधुआ यानी पीढ़ी दर पीढ़ी क्या है उनके यहाँ पर मजदूर की तरह यानी क्या है बंधुआ की तरह काम कर रहे हैं। तो हलपति किसे कहते हैं, इसका परिभाषा और इसका हमने आंसर दे दिया है। इसी तरीके से आपको बोर्ड एग्जाम में हलपति किसे कहते हैं भैया, इसका आंसर आपको देना है। अगला प्रश्न देखिए क्या है। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है स्टूडेंट, तो वीडियो आप लंबा मत देखिएगा क्योंकि क्वेश्चन भी लंबा है और क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक दो प्रश्न तो है नहीं, पूरे 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने इस वीडियो में बताया हूँ। तो 21 नंबर प्रश्न क्या है, जीवन निर्वाह कृषक और काश्तकार से क्या अभिप्राय है। जो जीवन निर्वाह जीवन निर्वाही कृषक है उसमें कस्त काश्तकार से क्या अभिप्राय है, तो इसका आंसर देखिए। जब कृषक मूल रूप से स्वयं के लिए उत्पादन करते हैं तथा बाजार के लिए उत्पादन करने में असमर्थ होते हैं तब उन्हें क्या है, जीवन निर्वाही कृषक कहा जाता है तथा आमतौर पर उन्हें कृषक की संज्ञा दी जाती है। काश्तकार अथवा किसान वे हैं जो परिवार की आवश्यकता से अधिक अतिरिक्त उत्पादन करने में क्या है सक्षम होते हैं तथा इस प्रकार की वह बाजार में क्या है, इस प्रकार का जो बाजार है उसमें जुड़े होते हैं। यानी जो जीवन निर्वाह कृषक है, यहाँ पर आप पहले प्रश्न को देखिए यहाँ तक कि जब कृषक मूल रूप से स्वयं के लिए उत्पादन करते हैं, क्या है मूल रूप से यानी किसी दूसरे के लिए ना उत्पादन करके वो अपने स्वयं के लिए उत्पादन करते हैं तथा बाजार के लिए उत्पादन करने में असमर्थ होते हैं, तब उन्हें जीवन निर्वाही कृषक कहा जाता है तथा आमतौर पर उन्हें कृषक की भी संज्ञा दी जाती है। तो ये यहाँ पर 21 नंबर प्रश्न का सही विकल्प है, सही आंसर है। 22 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, संगठित क्षेत्र को परिभाषित कीजिए। संगठित जो क्षेत्र है इसको हमें परिभाषित करना है, इसका आंसर देना है। परिभाषा किस तरह से है यही देना है। देखिए अर्थशास्त्रीय और अन्य क्या है, अर्थशास्त्रीय और अन्यों अन्यों में संगठित क्षेत्र को, अन्यों के संगठित क्षेत्र को परिभाषित परिभाषित करने में मतभेद है। एक परिभाषा के अनुसार संगठित क्षेत्र की इकाइयों में 10 और अधिक लोगों के पूरे वर्ष, जो अधिक लोग हैं उसमें पूरे वर्ष रोजगार में रहने से इस क्षेत्र का गठन होता है। किस क्षेत्र का? इस क्षेत्र का गठन होता है। सरकारी तौर पर इसका पंजीकरण होना चाहिए। जो संगठित क्षेत्र है सरकारी तौर पर क्या है, इसका पंजीकरण होना चाहिए। 10 और अधिक लोगों से पूरे वर्ष रोजगार में रहने की इस क्षेत्र का गठन होता है, संगठित क्षेत्र का। तो 22 नंबर प्रश्न का भी हमने आंसर दे दिया। देखिए 23 नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए तेईस नंबर प्रश्न, औद्योगिकरण के दो प्रमुख प्रभाव लिखिए। जो औद्योगिक औद्योगिकरण है इसके हमें दो प्रमुख प्रभाव को लिखना है। तो देखिए सबसे पहला जो प्रभाव क्या है, आर्थिक आधार पर स्तरीकरण। जो आर्थिक आधार है इस पर स्तरीकरण करना है। तो देखिए औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप उत्पादन कार्य बड़ी बड़ी मशीनों द्वारा बड़े बड़े कारखानों व मिलों में किया गया है। यानी क्या है, आर्थिक आधार पर जो स्तरीकरण है ये औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप उत्पादन कार्य बड़ी बड़ी जो मशीनें हैं इनके द्वारा बड़े बड़े कारखानों व मिलों में किया गया, ये पहला कारण हो गया। उसके बाद में क्या है, मिलों में किया जाने लगा जाने लगा और पूंजीपति तथा श्रमिक के अंतर्गत आर्थिक आधार एवं स्तरीकरण आता है। दूसरा जो इसमें कारण क्या है, दूसरा जो प्रभाव इसमें औद्योगिकरण का ये है कुटीर एवं लघु उद्योगों का प्रभाव। इसमें देखिए क्या है, औद्योगिकरण से कुटीर एवं लघु उद्योग प्रत्यक्ष रूप से क्या है, प्रभावित हुए हैं। तो ये औद्योगिकरण के दो प्रमुख प्रभाव को लिख दिया है, तीन नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए इस तरह से हमारे बोलने से नहीं मिलेगा भैया, आप काफ़ी स्टूडेंट मज़े ले रहे होंगे भैया, तो इस तरह से आपको नहीं करना है, आपको याद करना है जो मैं बता रहा हूँ इसको आप सीखिए। वीडियो को काफ़ी स्टूडेंट यहीं तक आप, आप लोग देख रहे होंगे तो देख लेंगे, नहीं काफ़ी स्टूडेंट छोड़कर चले गए होंगे, तो छोड़ के भैया जो जाएंगे तो समझ लीजिए बोर्ड एग्जाम में काफ़ी अच्छे मार्क्स नहीं लेकर आ पाएंगे। वो बोर्ड एग्जाम में सिर्फ पासिंग मार्क्स लेकर आएंगे, तो पासिंग मार्क्स जो है हर कोई ला सकता है। पास तो हर कोई होगा, फेल कोई भी नहीं होगा हमारे चैनल से, पास तो हर कोई होगा, लेकिन अच्छे अंक से जो पास होगा वही असली बच्चा होगा, जो असली जो है पढ़ाई करने वाला बच्चा होगा, असली टॉपर होगा कि कम से कम उसने मेहनत की। और जो मेहनत करते हैं भैया क्या है, सफलता उनकी कदम चूमती है। चौबीस नंबर प्रश्न है, उदारीकरण शब्द का क्या तात्पर्य है? इसका आंसर देखिए, उदारीकरण शब्द का तात्पर्य ऐसे अनेक नीतिगत निर्णयों से है। क्या है, निर्णयों से है जो भारत राज्य द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय अर्थव्यवस्था को विश्व बाजार के लिए खोल देने के उद्देश्य से लिए गए थे। भारत सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनी आर्थिक नीति में कुछ परिवर्तन लाने का क्या है, निर्णय लिया था। इन परिवर्तनों को उदारीकरण की नीतियाँ कहा जाता है। यानी, यानी जो चौबीस नंबर प्रश्न पूछा गया है कि उदारीकरण शब्द, जो उदारीकरण शब्द है यहाँ पर, इसका क्या तात्पर्य है, इसका पूरा एक आंसर दिया हुआ है। देख रहे होंगे तीन नंबर का प्रश्न है, तो तीन नंबर के प्रश्न के लिए भी हमें इतना लिखना पड़ेगा, क्योंकि सौ नंबर का पूर्णांक है, उसी के हिसाब से जितना पूछा गया उतना का ही आंसर दीजिएगा। इस तरह से देखा जाए तो जो आपकी बुक में काफ़ी बड़े-बड़े इसके आंसर दिए होते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न के, तो हमें इसको शॉर्ट में यानी छोटा करना पड़ता है कि आपको बोर्ड एग्जाम में किस तरह से लिखना है और एग्जामिनर को भी पता ना चले, आपको इसी तरीके से करना है। पच्चीस नंबर प्रश्न हमारा क्या है, देखिए 25 नंबर प्रश्न समाजशास्त्र का, डिजिटल इंडिया क्या है भैया? डिजिटल इंडिया में आप इस समय जी रहे हैं भैया। डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया क्या है? देखिए डिजिटल इंडिया भारत सरकार की एक पहल है जिसके तहत सरकारी विभागों का देश, क्या है, सरकारी विभागों का देश की जनता से जोड़ना है। इसका उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि क्या है, सुनिश्चित करना है कि बिना कागज के इस्तेमाल के, क्या है, बिना कागज के इस्तेमाल के सरकारी सेवाओं इलेक्ट्रॉनिक रूप से जनता तक पहुंच सके। यानी क्या है, सरकारी सेवाएं जो है इलेक्ट्रॉनिक रूप में जनता तक पहुंच सके। जिस तरह से आ गया है हमारे देश में यूपीआई आ गया है। पहले क्या होता था, हमें हैंड टू हैंड पैसे देने पड़ते थे, क्या है हमारे क्या है जेब में नहीं होते थे पैसे, तो हमें सामान पहले नहीं मिलता था। लेकिन अब डिजिटल इंडिया की तरह डिजिटल पे भी आ सका आ गया है कि हमें क्या है, पैसे हमें डिजिटल ही पे, पे कर देना है। जैसे पेटीएम, गूगल पे, फ़ोन पे, जो भी सारी चीज़ें हैं, यदि हमारे पास पैसे नहीं होते तो हम फ़ोन से, अपने मोबाइल से भी सारी चीज़ें कर सकते हैं और उस जगह से हम सामान ले सकते हैं। तो डिजिटल इंडिया क्या है, इसका परिभाषा आप अपने शब्दों में भी दे सकते हैं कि किस प्रकार से डिजिटल इंडिया है, क्योंकि अभी प्रेजेंट टाइम में हम डिजिटल इंडिया की ओर बढ़ रहे हैं। तो पच्चीस नंबर भी प्रश्न हमारा हो गया। अब देखिए हमारा छब्बीस नंबर प्रश्न क्या है। तीस प्रश्नों को हम इस video में लेकर आए हैं और तीसरे प्रश्न पूरा बुक से लिया गया है और हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें। छब्बीस नंबर प्रश्न है, मास मीडिया हमारे दैनिक जीवन का एक हिस्सा है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। उदाहरण सहित क्या है, मैं स्पष्ट कीजिए है जो मास मीडिया है। आंसर देखिए क्या है, मास मीडिया हमारे दैनिक जीवन का एक हिस्सा है। देश भर के अनेक मध्यवर्गीय परिवारों में लोग प्रातः बिस्तर से उठते ही सबसे पहले रेडियो या टेलीविज़न चालू करते हैं तथा क्या है चा, चालू करते हैं तथा अथवा करते हैं अथवा प्रातःकालीन समाचार पत्र देखते हैं। अनेक नगरीय क्षेत्रों में नगरों में रहने वाले जो प्रवासी हैं, यानी जो नगरों में रहने वाले, जैसे हमारे गांव के जो लोग हैं वो नगर में जाने जाकर रहने लगे, तो वहाँ के जो नहरों नगरों में रहने वाले जो प्रवासी कामगार वर्ग हैं, यानी जो वहाँ पर जैसे हमारे यहाँ से लोग जाते हैं शहरों में काम करने के लिए, यानी मजदूरी करने के लिए, पैसे कमाने के लिए, तो कामगार वर्ग के लोग में भी गाँव में रहने वाले अपने परिवारों से दूरभाष द्वारा क्या है, फ़ोन के द्वारा कांटेक्ट करके फ़ोन के द्वारा भी बातचीत कर सकते हैं। तो परिवारों से दूरभाष द्वारा नियमित रूप से संपर्क बनाए रखते हैं, यानी नियमित रूप से बातचीत होते रहते हैं और हाल चाल क्या है पहुंचता रहता है। तो ये मास मीडिया हमारे दैनिक जीवन में एक हिस्सा है। उदाहरण के रूप में किस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पर उदाहरण के रूप में इसका परिभाषा दिया गया है, ये यहाँ से उदाहरण पूरा आपका आ जाता है। तो ये आप देख सकते हैं छब्बीस नंबर भी प्रश्न का आंसर हमने दे दिया है। अब देखिए हमारा सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या है, सोप ओपरा क्या है? सोप ओपेरा, सोप ओपेरा क्या है? देखिए सोप ओपेरा, सोप ओपेरा ऐसी कहानियां हैं जो क्या है, धारावाहिक रूप से दिखलाई जाती हैं, वे लगातार चलती हैं। अलग अलग कहानियां समाप्त हो सकती हैं और भिन्न भिन्न पात्र प्रकट और गायब होते रहते हैं। सोप ओपेरा एक इतिवृत्त को लेकर चलते हैं जिसे नियमित दर्शक जानते हैं। वो चरित्रों से अनेक व्यक्तित्व और जीवन के अनुभवों से सुपरिचित हो जाते हैं। यानी सोप ओपेरा जो होता है क्या होता है, एक कहानियाँ होती हैं, कहानियाँ जो धारावाहिक रूप से दिखलाई जाती हैं। सोप ओपेरा एक इतिवृत्त को लेकर चलती है जिसे नियमित दर्शक जानते हैं। जैसा प्रकार से जो सीरियल होते हैं जो हमारे क्या है, हमारे दिलो दिमाग में छिप जाते हैं। जिस प्रकार से पहले शक्तिमान आता था, सभी को पता होगा शक्तिमान जिन्होंने देखा होगा, पहले जो आता था शक्तिमान, तो वो एक प्रकार से इमेज अभी भी बनी हुई शक्तिमान का कि शक्तिमान जब अभी भी सीरियल जो आता है धारावाहिक सीरियल, तो उसी पर क्या है सारी चीज़ें उसी पर डिपेंड हो जाता है और बच्चे उसको काफ़ी देखना प्रेफर करते हैं। तो ये सोप ओपेरा का एक एग्जाम्पल है। सोप ओपेरा क्या होता है इसका हमने परिभाषा दे दिया है। अगला प्रश्न देखते हैं, अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, सामाजिक आंदोलन किस उद्देश्य से उत्पन्न होते हैं, इसके बारे में आपको परिभाषा देना है। सामाजिक आंदोलन, समाजशास्त्र है भैया तो सामाजिक आंदोलन के बारे में चर्चा तो होगा ही होगा। देखिए सामाजिक आंदोलन में एक सामान्य अभिमुखता अथवा किसी परिवर्तन को लाने का तरीका होता है। सामाजिक आंदोलन प्रायः किसी जनहित के मामले में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से क्या है, उत्पन्न होते हैं। जो परिवर्तन लाने से किसी जनहित के मामले में परिवर्तन लाने का क्या है, उद्देश्य से ये उत्पन्न किया जाता है सामाजिक आंदोलन। परिवर्तन में लाने से क्या है, उद्देश्य से उत्पन्न होते हैं। अट्ठाईस नंबर प्रश्न का हमने आंसर दे दिया है। उसके बाद में देखिए उनतीस नंबर प्रश्न क्या है, भारत में होने वाले प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन के नाम लिखिए। यानी जो भारत में होने वाले प्रमुख जो पर्यावरणीय आंदोलन है, इस प्रकार से आपको नाम लिखना है। देखिए सबसे पहला है बिश्नोई आंदोलन, ये सबसे पहला आंदोलन है। दूसरा है चिपको आंदोलन, तीसरा है अप्पिको आंदोलन, चौथा है साइलेंट घाटी आंदोलन और पांचवा जो है जंगल बचाओ आंदोलन, छः है नर्मदा बचाओ आंदोलन और सातवां है टिहरी बांध विरोधी आंदोलन। तो ये भारत में होने वाले जो प्रमुख पर्यावरणीय आंदोलन के नाम है जो हो चुके हैं स्टूडेंट। और यदि आपका यही प्रश्न क्या है विस्तृत उत्तरीय यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछा जाए, जिसका आंसर क्या है आपको दस या आठ नंबर क्या है आठ नंबर दिए जाएंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसके बारे में आपको पूरा जानकारी देना होगा कि, कि चिपको आंदोलन किसके द्वारा हुआ या जंगल बचाओ आंदोलन का क्या स्वरूप था, टिहरी बांध विरोधी आंदोलन क्या था, तो इसके बारे में भैया आपको आंसर देना होगा। लेकिन ये फिलहाल अति लघु उत्तरीय में पूछा गया है तो इसके लिए तीन नंबर आपको दिया जाएगा, इतना लिख दीजिएगा। उसके बाद में देखिए हमारा आखिरी प्रश्न इस video का बचता है, तीस नंबर प्रश्न की मातृवंशीय परिवार से आप क्या समझते हैं।
जो मातृवंशीय परिवार है इससे आप क्या समझते हैं? तो देखिए, ऐसे परिवार जिनमें माता परिवार की क्या है प्रमुख होती हैं, मातृवंशीय परिवार कहलाते हैं। जनजातियों में ऐसे परिवार क्या है पाए जाते हैं। यानी जो मातृवंशीय परिवार होता है इसका क्या अर्थ है, ये ऐसे परिवार होते हैं जिसमें क्या है मा, माता जो है वो प्रमुख होती हैं, इसी को हम मातृवंशीय परिवार कहते हैं। और जनजातियों में ऐसा क्या है परिवार पाया जाता है। अब यही प्रश्न हो जाता है पितृसत्तात्मक परिवार, तो भैया वहाँ पर पिता का आ जाता है, जैसे माता का स्थान आ जाता है वहाँ पर पिता का स्थान आ जाएगा। ये आपको याद रखना है और ये पर्टिकुलर प्रश्न पूछा ही पूछा जाता है, इसका आप बी वी आई क्वेश्चन भी कह सकते हैं स्टूडेंट। तो आज की इस video में हमने आप देख सकते हैं 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रश्न सहित उत्तर बताया है और हमने लिखने का तरीका भी बताया कि कौन-कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है और बोर्ड एग्जाम में किस तरह से लिखना है, सारी चीज़ें हमने बताया है इस video में। जो समाजशास्त्र क्लास ट्वेल्थ समाजशास्त्र यानी Sociology के स्टूडेंट हैं उनके लिए आज का ये video डेडिकेटेड था। काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था तो आज का ये video उन्हीं के लिए है। तो प्लीज़ आप video अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जो आपके साथ में पढ़ रहे हों, जो आपकी क्लास में पढ़ रहे हों, उनको शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये video बनाने में और लिखने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है, काफ़ी ज़्यादा टाइम इसमें कंज्यूम हुआ है। तो प्लीज़ आप video को लाइक हमारे कीजिएगा, चैनल को भी हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए। जितने भी स्टूडेंट चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इस बार 2024 बोर्ड एग्जाम की बोर्ड एग्जाम की तैयारी करा रहे हैं और जितने भी जो आर्ट साइंस के स्टूडेंट हैं हर सब्जेक्ट की आपको video हमारे चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, ताकि जो हमारी नई video है आप तक सबसे पहले पहुंचे। और उसके बाद में क्या है, कमेंट भी कीजिएगा कि video कैसा लगा आपके लिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट video था, आपके बुक से ही सारा क्वेश्चन लिए गए थे स्टूडेंट। तो आज की इस video में बस इतना ही स्टूडेंट। यदि आपका कोई और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में आपका कोई डाउट है तो आप हमसे पूछिए और हम ऐसे ही इंपॉर्टेंट video लाते रहेंगे इस चैनल पर। तो मिलता है नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।